अगर आपके सरीर में सुस्ती है, ठकान है, कमजोरी है, आपका कोई भी काम करने का मन नहीं करता, बिड से उठने का मन नहीं करता, क्योंकि आपके सरीर में इनरजी की कमी है, ताकत की कमी है, उसके साथ साथ आपकी मरदाना ताकत बिलकुल खत्म हो चुकी है, आप अपनी बी के लिंग में अच्छी तरीके से तनाव नहीं आता पहले की तरह आपका लिंग टाइट नहीं होता आपके लिंग में धीला पन आ गया है आपके सरीर में सुस्ती है कमजोरी है ठकान है आपकी कमजोरी थकान सुस्ती को खत्म करके आपके सरीर को घोड़े से भी ज़्यादा ताकतवर और फुर्तीला बनाएगा और आपकी संभोग करने की टाइमिंग बढ़ाएगा आप ज़्यादा से ज़्यादा देर तक संभोग कर पाएंगे और अपने सरीर को ताकतवर सक्तिसाली बना सकते हैं विल्कम दोस्तों आपका हमारे नए बीडियो में सुआगत है लोग आज कल एनरजी को बढ़ाने के लिए तरह तरह की अंग्रेजी दवाईयों का उपयोग करते हैं अपनी ताकत को बढ़ाने के लिए तरह तरह के दोस्तों तरह तरह के पाउडर का उपयोग करते हैं लेकिन हम आपको बता दें यह अंग्रेजी दवाईया और यह पाउडर्स सिर्फ आपके सरीर को कुछ समय के लिए ताकत दे सकते हैं लेकिन आज हम आप के लिए जो नुस्खा लेकर आए हैं अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपको किसी भी प्रकार के साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेंगे इसके साथ-साथ आपके सरीर में ताकत एनरजी भरपूर मात्रा में होगी आपके सरीर की ताकत बढ़ेगी एनरजी बढ़ेगी और आप ज़्यादा से ज़्यादा देर तक अपनी बीबी के साथ संभोग करने का आनंद उठा पाएंगे तो चलिए फ्रेंट्स इस अद्भुत औसधी के बारे में जाने इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो ध्यान से देख लो और पहचान लो यह दोस्तों आप अच्छी तरीके से ध्यान से देखो यह गरी है और दूसरी चीज़ चाहिए आपको मिसरी और तीसरी और आखरी चीज़ चाहिए आपको बादाम तो आपको बादाम और लेना है सूखा हुआ नारियल और मिसरी तीनों चीज आपको बहुत ही आसानी से आपकी किराने की दुकान पर जहां से आप किराने का सामान लेते हैं वहीं से आपको बादाम सूखा हुआ नारियल और मिसरी आपको आसानी से मिल जाएगी तो सबसे पहले आपको प्रति दिन साम को खाना खाने के बाद आपको बादाम को सुबह से ही भीगा कर रखना है पांच बादाम को आप भीगा कर रखें पांच बादाम को साम को सोते समय खाना खाने के बाद बादाम के छिलके को निकाल दें और उसके बाद उसे अच्छी तरीके से पत्थर की लंगरी में या मिकसर में डालें और उसमें आपको 5 बादाम और 50 ग्राम की मात्रा में आपको नारियल और 50 ग्राम की मात्रा में आपको मिसिरी डाल कर उसे अच्छी तरीके से पीस लेना है पीसने के बाद आपको आधा लीटर दूद लेना है आधा लीटर दूद में आपको पाँच बादाम का टुकड़ा 100 ग्राम की मात्रा में आपको नारियल का पेश्ट और 150 ग्राम की ही मात्रा में आपको मिसिरी मिला कर उसे अच्छी तरीके से दूद को गर्म करना है तब तक दूद को गर्म करें जब तक कि उसमें तीन बार उस दूद में उबार ना आ जाए उसके साथ साथ आप देखेंगे तो बादाम और आपका यह नारियल और आपका मिसीरी अच्छी तरीके से उसमें मिक्स हो जाए घुल जाए तब आपको उसे उतार लेना है उतार कर थोड़ा हलका ठंडा करें उसके बाद आपको उसका सेवन करना है मात्र 15 दिनों तक सेवन कर लो आपके सरीर में घोड़े जैसी फूरती और घोड़े जैसी मरदाना ताकत आएगी आपकी संभोग करने की टाइमिंग बढ़ेगी यह आपके सरीर को एनरजी से भरपूर कर देगा तो फ्रेंड्स अगर आपको यह छोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबस पहले आपको मिले मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए बाई बाई फ्रेंड